हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप? उम्मीद है कि आप बेहतर होंगे, हेल्दी होंगे। स्टूडेंट्स, हम लोग पढ़ रहे थे class 7 के सोशल साइंस हम लोग बुक पढ़ रहे थे और मैं जिस बुक को पढ़ा रहा था उसका नाम क्या था? new longman vistas। तो class 7 new longman vistas book के सोशल साइंस में हम लोग पढ़ रहे थे और इसके हिस्ट्री के सारे चैप्टर्स के वीडियो मैंने पहले ही अपने यूट्यूब चैनल पे डाल दिए हैं, अपलोड कर दिए हैं। अगर आपने नहीं देखा तो जा करके देख लीजिए, ठीक है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चेक कीजिएगा, वहाँ आपको लिंक मिल जाएगा, या आप मेरे चैनल पर जब विजिट करेंगे, होम पेज को देखेंगे, वीडियो, वीडियो सेक्शन को देखेंगे या कहीं भी देख लेंगे तो मेरे चैनल पे आपको ये सारी चीज़ें मिल जाएंगी। अच्छा, उसके बाद से स्टूडेंट्स की डिमांड आई, मुझे कई सारे कमेंट आए कि सर geography के चैप्टर्स भी एक एक करके उसका डिटेल में एक्सप्लेनेशन आप करा दीजिए। तो आप जो कहते हैं मैं वो करता हूँ, ठीक है। तो देखिए, तो चैप्टर नंबर 4 जो इसका है उसके मैंने वीडियोस डाल दिए हैं, चैप्टर नंबर 6 भी मैंने डाले हुए हैं, ठीक है। और इसका फर्स्ट पार्ट का वीडियो मैंने डाल दिया अपने यूट्यूब चैनल पे, सेकंड पार्ट अब मैं आपको एक्सप्लेन करने जा रहा हूँ। तो ग्रासलैंड हेडिंग से पहले जितने हेडिंग हैं, जितने टॉपिक उसके पहले हैं, वो सारे फर्स्ट पार्ट में आपको मिल जाएंगे और यहाँ से आपको इस पार्ट में मिलेगा, ग्रासलैंड से आपको यहाँ मिलेगा। आइए समझते हैं इसको। हाँ, अगर वीडियो पसंद आए, मेरा समझाना आपको अच्छा लगे तो आप चैनल को सब्सक्राइब करिएगा नए हैं तो, और नहीं तो फिर आप अपने दोस्तों के बीच इसको शेयर कर दीजिएगा, दबा के शेयर करिएगा, ठीक है, ताकि बाकी बच्चों से भी मेरी बात हो सके और बाकी बच्चों तक भी मेरी बातें पहुंच सकें। शेयर करने में सबका भला है, नुकसान तो कुछ है नहीं। लाइक भी वीडियो आप कर दीजिएगा। आइए समझते हैं ग्रासलैंड। ग्रासलैंड क्या होते हैं? ग्रासलैंड का सीधा साधा मतलब होता है घास के मैदान, ठीक है, जहाँ बहुत ज़्यादा घासें उगी हुई हों और लंबा चौड़ा मैदान हो, ठीक है, कई किलोमीटर तक फैला हो, तो ऐसे ज़मीन को, ऐसे ज़मीन के टुकड़े को हम क्या कहते हैं? ग्रासलैंड्स कहते हैं। अब ये जो घास होती है वो आपको प्लांट नहीं करते हैं आप, उसको उगाई नहीं जाती है, ये अपने आप उगते हैं, ये नेचुरल ग्रासलैंड्स होते हैं। ऐसा नहीं कि आपने किसी ज़मीन में घास उगा दिया और आपने उसको नाम रख दिया ग्रासलैंड है, नहीं नहीं, नेचुरली वो उगते हैं। इन्वायरमेंट उस प्रकार का होता है, उस इन्वायरमेंट में ये चीज़ें ग्रो हो जाती है, उग जाती हैं। अब ये जो आपके ग्रासलैंड होते हैं ना, ये दो टाइप के होते हैं। एक तो होते हैं आपके ट्रॉपिकल ग्रासलैंड, दूसरे होते हैं टेम्परेट ग्रासलैंड। तो आइए एक एक करके हम चीज़ों को समझते हैं। ये जो आपके ट्रॉपिकल ग्रासलैंड होते हैं ये कहाँ पाए जाते हैं? ये फाउंड इन ट्रॉपिकल जोन। मैंने ऐसा नोट बना लिया है, मैंने नोट कर लिया है, आप भी जो है कि इसका स्क्रीनशॉट लेकर के इसको नोट कर लीजिए, क्योंकि जब आप भूलेंगे तो ऐसे देखेंगे तो आपको सारे पॉइंट्स याद हो जाएंगे। ऐसे पॉइंट वाइज बना के पढ़ना अच्छा माना जाता है। और मेरे लिए क्या फ़ायदा है कि मेरी वीडियो ज़्यादा लंबी बनेगी नहीं, क्योंकि लंबी वीडियोज़ आप लोग देखना पसंद नहीं करते हैं और फिर अपलोड करने में भी बहुत ज़्यादा टाइम लेते हैं। तो ये ट्रॉपिकल जोन में पाए जाते हैं। रेन फॉरेस्ट जो होते हैं, ठीक है, जो एवरग्रीन फॉरेस्ट होते हैं, जो रेन फॉरेस्ट होते हैं, उनके अगल बगल ये इनका विस्तार होता है, ये वहाँ पे वो पनप जाते हैं।
अगर कंट्री वाइज बात करें तो अफ्रीका में पाए जाते हैं, ब्राज़ील में पाए जाते हैं, बोलीविया में पाए जाते हैं, वेनेजुएला में पाए जाते हैं और भी बहुत सारे कंट्रीज़ में ये पाए जाते हैं। अच्छा, जितनी सारी कंट्रीज़ होती हैं अलग अलग कंट्रीज़ में इनके अलग अलग नाम होते हैं। जैसे साउथ अमेरिका में इन्हें सवाना कहा जाता है, वेनेजुएला में इन्हें लानोस कहा जाता है, ब्राज़ील में इन्हें कंपोज कहा जाता है। अच्छा, इनका नेचर क्या होता है, किस प्रकार की घासें होती हैं? ये जो आपकी घासें होती हैं ना, ये क्या होती हैं, तो ये बहुत लंबी होती हैं, इनकी हाइट लंबी होती है, ठीक है, लंबी घास होती हैं ये और कोर्स होती हैं, बहुत मोटी होती हैं और घनी भी होती हैं, कोर्स होती हैं। तो जानवरों के चरने के लिए घास जो है कि सूटेबल नहीं होती है। जैसे गोट हो गया, भेड़ हो गया, शीप हो गया, इनको अगर आप इसमें चराने जाएंगे तो उनके चरने के लिए घास जो है कि सूटेबल नहीं होती है। अब आते हैं टेम्परेट ग्रासलैंड के तरफ। ये कहाँ पाए जाते हैं? Found in interior of continents in mid latitude. Suppose करो ये आपकी अर्थ है, तो जो इसका मिड पार्ट है, जो मिड लैटिट्यूड है, वहाँ के एरियाज में, उस मिड लैटिट्यूड में जितने भी कंट्रीज आते हैं उसमें लगभग उस लगभग सब में वो पाए जाते हैं, ठीक है। अब ये नॉर्थ अमेरिका में इन्हें पेरीज कहा जाता है, साउथ अमेरिका में इन्हें पाम्पोस कहा जाता है, यूरोप में और यूरेशिया में इन्हें स्टेपीज या स्टेप्स कहा जाता है, साउथ अमेरिका में ये इन्हें वेल्ड कहिए, साउथ अफ्रीका में इन्हें वेल्ड कहा जाता है और ऑस्ट्रेलिया में इन्हें डाउन्स कहा जाता है। अब इस ग्रासलैंड का नेचर कैसा होता है? इसकी जो घास होती है, जो ग्रास होती है, वो शॉर्ट होती है, हाइट में छोटी होती है और हाइट में छोटी होने के कारण ये मुलायम घास होती है और शीप रियरिंग के लिए या जानवरों के चरने के लिए घास क्या होती है, सबसे सूटेबल होती है, ठीक है। भेड़े हो गई, गोट हो गए, तो उनके चरने के लिए आराम से मजे से वो चर लेती हैं और ये घास जो है कि पौष्टिक होती है, घास ये अच्छी मानी जाती है।
wildlife
कैसा पाया जाता है, जानवर किस प्रकार के यहाँ पाए जाते हैं, जिसमें हार्बीवोरस और कार्निवोरस दोनों टाइप के जानवर यहाँ पे पाए जाते हैं। डियर हो गया, एंटीलोप हो गया, जेब्रा हो गया, बुफेलो हो गया, ये हर्बीवोरस में। कार्निवोरस में आपका चीता हो गया, लायन हो गया, इस प्रकार के जानवर यहाँ पे पाए जाते हैं। अब इसमें देखते हैं किस प्रकार के जानवर यहाँ पर, इसमें आपके एंटीलोप पाए जाएंगे, वाइल्ड डॉग्स पाए जाएंगे, रैबिट पाए जाएंगे, फॉक्स पाए जाएंगे और वोल्व्स पाए जाएंगे।
पाए जाते हैं।
इस प्रकार के जानवर इसमें आपको पाए जाते हैं। फॉक्स भी इसमें पाया जाता है, ठीक है। तो अब आइए देखते हैं कि आगे आपका अगला हेडिंग है डेजर्ट वेजिटेशन।
आपका
तो डेजर्ट मीन्स क्या होता है आप सभी जानते हैं। डेजर्ट मतलब होता है रेगिस्तान, ऐसा एरिया, जमीन का वो टुकड़ा, जमीन का वो हिस्सा जहाँ पे रेन फॉरेस्ट, जहाँ पे रेन ज़्यादा ना हो, मिनिमम रेन हो। जब मिनिमम रेन होगा तो वहाँ पानी की कमी रहेगी और पानी की जब कमी रहेगी तो वहाँ जो पेड़ पौधे उगेंगे या वहाँ जो पेड़ पौधे होते हैं, ठीक है, वो अजीब प्रकार के होते हैं। एक तो होते ही नहीं है, बहुत कम होते हैं, होते हुए हैं तो झाड़ियों जैसे होते हैं, श्रब जैसे होते हैं। तो अब ये क्या होता है, फाउंड, अच्छा अब ये ये कहाँ पाए जाते हैं, ये वहाँ पाए जाते हैं, found in places of minimum rain. क्या है ये? मिनिमम रेन, जहाँ पे बहुत कम बारिश होती है, लगभग बारिश होती ही नहीं है, बहुत कम होती है, इक्का दुक्का कभी बारिश हो गई तो हो गई। तो ऐसे प्लेसेस पे ये आपको वेजिटेशन पाए जाएंगे, इस प्रकार के पेड़ पौधे ऐसे प्लेसेस पे पाए जाएंगे। इनको जीरोफाइटिक प्लांट्स कहा जाता है, ठीक है। इनको इ, इन, इस प्लांट्स को क्या कहते हैं, जो पेड़ पौधे आपके डेजर्ट में पाए जाते हैं, रेगिस्तान में पाए जाते हैं, उन्हें हम क्या नाम देते हैं, जीरोफाइटिक प्लांट्स उनको कहा जाता है। जीरोफाइटिक उनको क्यों कहा जाता है, क्योंकि ये जो प्लांट्स होते हैं ये हॉट एंड ह्यूमिड कंडीशन में, रेगिस्तान में बहुत ज़्यादा गर्मी होती है, क्योंकि सूरज की किरणें जब पड़-, पड़ती हैं, सन रेज जब पड़ती हैं, तो रेगिस्तान में आपका बालू ही बालू होता है, तो उन बालू पे पड़ता है और बालू बहुत जल्दी गर्म हो जाता है। और शाम के समय जब सूरज, अ, चला जाता है, जब रात हो जाती है, तो वो रेत फिर उतनी ठंडी हो जाती है। तो इस प्रकार के माहौल में शाम के समय जब हवा चलती है तो ठंड महसूस होती है, और दिन के समय टेम्परेचर इनका लगभग 48, 47 या 50 डिग्री तक भी पहुंच जाता है। दिन में बहुत ज़्यादा गर्मी होती है क्योंकि बालू बहुत ज़्यादा गर्म हो जाते हैं। जब हवा चलती है बालू गर्म हो जाते हैं और हवा उस गर्मी को उड़ा करके पूरा चारों तरफ फैला देती है। तो बहुत गर्मी में भी ये पौधे अपने आप को एडजस्ट कर लेते हैं, ठीक है। अब इसके एग्जाम्पल क्या है, किस प्रकार के पौधे यहाँ पाए जाते हैं? कैक्टस पाया जाता है और अकेशिया पाया जाता है, कांटेदार पौधे पाए जाते हैं। नागफनी का पौधा हो गया आपका, अ-, अकेशिया का पौधा हो गया, और कहीं कहीं, ठीक है, डेट पाम्स यानी कि खजूर के पेड़ भी रेगिस्तानों में पाए जाते हैं। अच्छा, इन पौधों की विशेषता क्या होती है, इनकी स्पेशलिटी क्या होती है? इनकी जड़ें बहुत लंबी होती हैं, लॉन्ग रूट्स होते हैं ये, क्योंकि वाटर के तलाश में इसकी जो रूट्स होती हैं जमीन में बहुत अंदर तक चली जाती हैं। थिक बार्क्स, अच्छा, पेड़ों के जो छाल होती है, जो उसके तने होते हैं, तने का जो ऊपरी परत होता है, लेयर होता है, छाल जिसे कहते हैं, वो बहुत मोटा होता है। स्मॉल लीव्स, पत्तियां इनकी बहुत छोटी होती हैं, या किसी किसी प्लांट में तो पत्तियां कांटों के रूप में होती हैं, बहुत छोटी छोटी पत्तियां होती हैं। पत्तियां छोटी क्यों होती हैं? ताकि पत्तियां जब <clears throat> पत्तियां छोटी क्यों होती हैं? क्योंकि पत्तियां अगर बड़ी होंगी तो उतना ही ज़्यादा इवापोरेशन में पानी इनका सारा निकल जाएगा। चौड़ी पत्तियां होंगी, ब्रॉड लीव्स होंगी, तो इवापोरेशन ज़्यादा होगा, इवापोरेशन ज़्यादा होगा तो पानी भी बहुत ज़्यादा बाहर निकल जाएगा। तो एक तो इनके पास वैसे भी नहीं पानी होता है, बहुत कम पानी होता है इनके पास, लगभग नहीं होता है, तो इसलिए गॉड ने गॉड ने, भगवान ने इनकी पत्तियों को बहुत छोटा बनाया। छोटी पत्तियाँ रहेंगी, इवापोरेशन में पानी बहुत ज़्यादा उड़ नहीं पाएगा। अच्छा, अब इसमें कौन कौन से एनिमल्स पाए जाते हैं, wildlife इनकी कैसी होती है, इस प्रकार के एरियाज में आपने ये तो देख लिया कि वेजिटेशन यानी कि पेड़ पौधे कैसे पाए जाते हैं। तो अब ये भी देख लीजिए कि wildlife कैसा पाया जाता है। तो यहाँ पे हाइनास पाए जाते हैं, लकड़बग्घे पाए जाते हैं, स्नेक पाए जाते हैं, कैमल पाया जाता है और एंटीलोप पाया जाता है। और कैमल को हम लोग क्या कहते हैं, शिप ऑफ डेजर्ट कहते हैं। अब आइए देखते हैं अगला हेडिंग। अगला हेडिंग आपका है टुंड्रा वेजिटेशन। हेडिंग क्या है आपका, टुंड्रा वेजिटेशन। ये टुंड्रा रीजन क्या होते हैं, जहाँ पे टुंड्रा रीजन वैसे होते हैं जैसे सपोज कर लीजिए आप कि आपकी अर्थ ये जो पोलर रीजन्स होते हैं, सपोज कर लीजिए कि आपका ये आपका अर्थ है, ठीक है, तो ये जो हिस्सा होता है ये, तो यहाँ आप वैसे भी जानते हैं कि जो सन रेज होती है, जो सूरज की किरणें होती हैं वो बहुत कम पड़ती हैं, तो यहाँ पे लगभग ये बर्फ से ढका रहता है, ठीक है, ठंडियाँ बहुत ज़्यादा पड़ती है, बर्फ से दोनों चीज़ें ढके रहती हैं। तो इन्हीं एरियाज में आपको क्या मिल जाते हैं, टुंड्रा रीजन्स मिल जाते हैं। ये रीजन ये अच्छा बेसिकली कहाँ ये पाए जाते हैं, जैसे कनाडा हो गया, अलास्का हो गया और यूरेशिया हो गया। अलास्का क्या है, अलास्का एक प्रकार का आप एक जगह है, पहले रूस की थी, बाद में अमेरिका ने उससे इस चीज़ को खरीद लिया, ठीक है। तो स्पेशली ये इस, इस रीजन में पाया जाता है ये। अच्छा, अब यहाँ पे अच्छा इसका इन्वायरमेंट कैसा होता है, इन्वायरमेंट जो इसका होता है ये फुली कवर्ड विथ स्नो, ठीक है, कवर्ड विथ स्नो, लगभग पूरा का पूरा हिस्सा जो इनका होता है वो बर्फ से ढका रहता है, स्नो से कवर्ड रहता है। और जब स्नो से कवर्ड रहता है और सनलाइट अवेलेबल नहीं होती है, ठीक है, तो जब सनलाइट अवेलेबल नहीं होगी, स्नो से पूरा कवर्ड रहेगा, वो बहुत ज़्यादा चिल टेम्परेचर रहेगा, ठीक है। मिनिमम टेम्परेचर, टेम्परेचर कैसा रहता है, मिनिमम टेम्परेचर, यानी कि यूँ कहें कि माइनस में भी टेम्परेचर यहाँ पे चला जाता है। तो इसमें क्या होता है कि no condition for plants, no condition for growth of plant, ठीक है। अब जब ऐसी कंडीशन रहेगी तो कोई पेड़ पौधे यहाँ पे उगेंगे ही नहीं, क्योंकि पेड़ पौधों को उगने के लिए क्या चाहिए, वाटर चाहिए होता है, वाटर तो वहाँ मिल जाता है, सनलाइट चाहिए होती है, सनलाइट ही वहाँ पे नहीं मिल पाती है, बहुत कम अमाउंट में सनलाइट वहाँ मिलती है। तो इसलिए प्लांट्स को ग्रो करने की जो सूटेबल कंडीशन होती हैं ऐसे एरियाज में, टुंड्रा रीजन में बिल्कुल भी नहीं होती हैं। इसलिए यहाँ पे बहुत वैरायटी ऑफ प्लांट्स नहीं पाए जाते और बहुत वैरायटी ऑफ एनिमल्स भी यहाँ पे नहीं रहते हैं। यहाँ पे जो पाए जाते हैं आपके पेड़, वो बर्च, बर्च टाइप के पेड़ पाए जाते हैं, यानी अगर पाए भी जाते हैं तो कैसे रहते हैं वो, वो इस टाइप के रहते हैं ये, इस टाइप के जो पेड़ रहते हैं वो यहाँ पे पाए जाते हैं। और यहाँ पे जो सिस्टम होता है, जो यहाँ पे इन्वायरमेंट होता है, वो लाइफ के लिए सूटेबल नहीं होता है। इस एरियाज में, अधिकतर इस एरियाज में इंसान वगैरह भी, ह्यूमन वगैरह भी बहुत कम रहते हैं, क्योंकि बहुत ज़्यादा टेम्परेचर यहाँ पे माइनस में चले जाने के नाते लाइफ को सस्टेन करने में, जीवन को जीने में बहुत ही असुविधा का सामना करना पड़ता है, बहुत ही दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। अब यहाँ पे wildlife कैसा होगा, जानवर कौन कौन से पाए जाएंगे, तो यहाँ वैसे जानवर पाए जाते हैं जो एक बार खाना खा लेते हैं और तीन महीने चार महीने तक आराम से ये सो जाते हैं, हिबरनेशन में चले जाते हैं, हिबरनेशन में चले जाते हैं। तो यहाँ पे पोलर बियर पाए जाते हैं, पोलर बियर पाए जाएंगे, ध्रुवीय भालू जो जो सफ़ेद सफ़ेद होते हैं, सील या व्हेल मछलियाँ यहाँ पे पाई जाएंगी, पेंगुइन्स पाई जाती हैं यहाँ पे, ठीक है, इसी प्रकार के जानवर यहाँ पे पाए जाते हैं, ठीक है। और कुत्ते भी पाए जाते हैं, तो कुत्ते जो है कि वो अलग प्रकार के होते हैं, वो ठंडे इन्वायरमेंट को झेल लेते हैं, ठीक है। अब इसके साथ ये चैप्टर आपका यहाँ पे कम्प्लीटली एंड होता है। एक्सप्लेनेशन कैसा लगा आप ज़रूर बताएंगे, और आगे भी सारे चैप्टर जो आपके geography के हैं, उसके बाद जो सिविक्स के आपके चैप्टर बचते हैं, एक एक करके मैं ऐसे ही आपको करता पढ़ाता चला जाऊंगा, इनको पूरा मैं करता चला जाऊंगा। हाँ, चैप्टर लंबा होगा तो मैं उसको दो पार्ट में, तीन पार्ट में भी बना सकता हूँ। तो बस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।